हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, Kuldeep Jain Official में आप सभी का स्वागत है। मैं कुलदीप आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जनरल नॉलेज और जनरल स्टडीज़ के 20 क्वेश्चन देखेंगे। MPGK के क्वेश्चन भी इसमें शामिल होंगे। ये क्वेश्चन एमपी पुलिस की परीक्षा हुई थी 3 फरवरी 2022 2nd shift में आए हुए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आपको पता है कि जब से एमपीपीईबी ईएसबी बनी है तब से इसका जो पैटर्न है और डिफ़िकल्टी लेवल है काफ़ी इम्प्रूव हुआ है। तो हम क्वेश्चन को देख करके समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से इनका पैटर्न है और किस तरीके से हमें एग्जाम में इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। फ्रेंड्स, मैं बताना चाहता हूं कि ये जीके, जीके, जीएस और एमपी के क्वेश्चन आपकी आने वाली vanrakshak, jailprahari, एसआई पुलिस, itito सभी जो परीक्षाएं होती हैं उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसी तरीके से हम विभिन्न सब्जेक्ट्स जैसे मैथ्स, मैथ्स जीके, रीजनिंग, आपका मेंटल एबिलिटी सभी के लिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, मुस्लिम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के संदर्भ में गलत कथन का चयन करें। इनमें से ये चार कथन हैं, इसमें से तीन कथन सही हैं, एक कथन गलत है, तो उसका चयन करना है हमें। तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना, All India Muslim League was, League was formed at Dhaka in 1906। 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। फ्रेंड्स, ये कथन बिल्कुल सही है। अगला, लीग ने बंगाल के विभाजन का विरोध किया था। तो लीग ने बंगाल के विभाजन का विरोध नहीं किया था, इसका समर्थन किया था। तो इसका सही आंसर है, है ना। तो ये जो है ये गलत है मुस्लिम लीग के संदर्भ में, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे भी इनके ऑप्शन को देख लेते हैं। यह मुसलमानों के अलग निर्वाचक मंडल चाहता था, मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल चाहता था, ये बिल्कुल सही है। अगला, मुस्लिम जमींदारों और नवाबों के एक समूह ने अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन किया था, ये भी सही है। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और option D All India Muslim League के संदर्भ में बिल्कुल सही है। जो सही नहीं है वह ऑप्शन नंबर बी, तो वो ही हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे ही आपको पता है कि कथन निष्कर्ष और ऐसे ही आपके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आपके पीएससी में आते हैं, वही पैटर्न अब पीईबी ने भी बना लिया है। तो हमें इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके जाना चाहिए फ्रेंड्स। माउंटेन माउंट बेटन योजना के बारे में निम्नलिखित में से असत्य कथन को बताना है।
इसे तीन जून की इसे तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था फ्रेंड्स, तो ये बिल्कुल सही है। माउंटबेटन योजना को तीन जून की योजना के रूप में भी जाना जाता है। देश को दो डो, डोमिनियन यानी भारत और पाकिस्तान में विभाजित करना किया जाएगा, ये भी इसका एक लक्ष्य था। देश को दो डोमिनियन यानी भारत और पाकिस्तान में विभाजित किया जाएगा, ये डबल हो गया फ्रेंड्स, इसका है ये, इसका है two domains would decided about the boundaries dispute on their own, है ना। तो इसका ये जो सही आंसर है two dominions would decide about the boundaries dispute on their own, तो इसका ऑप्शन नंबर ये सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी जो हिंदी है फ्रेंड्स यहाँ पे ये रिपीट हो गई है। अगला, यह दो डोमेन को दो, दो डोमेनों को तय करना था कि वे ब्रिटिश कॉमनवेल्थ के साथ एक दूसरे के साथ कैसे संबंध रखेंगे, तो ये भी ऑप्शन इसका सही है। जो सही नहीं है वह है ऑप्शन नंबर सी कि there the two domains would decide about the boundaries dispute on their own, मतलब जो दो डोमेन हैं वह खुद अपनी बाउंड्री के डिस्प्यूट को डिसाइड करेंगे। तो जब ये है ना, ये जो है अपने आप में उन दो देशों को स्वतंत्र, मान लो ये भारत और पाकिस्तान में बट रहा है तो ये राइट्स भारत और पाकिस्तान को दे दिए जाएंगे। तो ऐसा तो हुआ नहीं था कि अपने अपनी बाउंड्रीज को बना लें, तो ऐसा नहीं था। तो ऑप्शन नंबर सी ये क्या है, असत्य है। बाकी तीन जून की योजना इसको कहते हैं, ये सही है। दो डोमेन भारत पाकिस्तान में विभाजित किया जाएगा, ये भी सही है। और यह दो डोमेनों को तय करना था कि ब्रिटिश कॉमनवेल्थ के साथ एक दूसरे के साथ कैसा संबंध रखेंगे, तो ये भी इसका सही आंसर है। मतलब जो असत्य कथन है ऑप्शन नंबर सी इसका असत्य कथन हो जाएगा फ्रेंड्स। इसी तरीके से फ्रेंड्स हम अलग अलग सब्जेक्ट्स की भी वीडियो लेकर के आते हैं। अगर आप सारी वीडियोस चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा एवं वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आपको सारी जानकारी यहाँ पे दी जाएगी। रुपए के संबंध में गलत कथन है। आपको पता है कि जो रुपए है, है ना, इसके संबंध में गलत कथन बताना है। ये तीसरा कथन का क्वेश्चन है, मतलब इन चारों ऑप्शन का आपको नॉलेज होना चाहिए तब आप इनके आंसर दे चाहे दे सकते हैं, चाहे ऑप्शन ए हो, चाहे बी हो, चाहे सी हो, डी हो, सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए तभी आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो रुपये एक भारतीय बहुराष्ट्रीय वित्तीय सेवा और भुगतान सेवा प्रणाली है। तो रुपये जो है भारतीय बहुराष्ट्रीय वित्तीय सेवा प्रणाली है, ये बिल्कुल सही है। इसे आरबीआई द्वारा लॉन्च किया गया था, तो इसे आरबीआई द्वारा लॉन्च किया गया था, ऐसा तो नहीं है कि इसे आरबीआई द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये गलत है।
इसे 26 मार्च 2012 को लॉन्च किया गया था, तो ये बिल्कुल सही है, है ना। 26 मार्च 2012 को रुपए को लॉन्च किया गया था, इसका राइट आंसर है। RuPay facilities electronic payment at all payments banks and financial institution, है ना। रुपए के द्वारा हम एक इलेक्ट्रॉनिक फैसिलिटी है, एक ई पे सिस्टम है जिसके द्वारा हम सभी बैंक में इंडिया के अंदर, है ना, Indian banks and financial institute में हम पे कर सकते हैं, इसका उपयोग वहाँ कर सकते हैं। तो ये option number A, option number C और ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों ऑप्शन इसके बारे में सही है। जो गलत है इसे आरबीआई द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये ऑप्शन नंबर बी इसका गलत है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार मेघालय की जयंतिया जयन जनजाति द्वारा मनाया जाता है? जयंतिया जनजाति द्वारा, सबसे पहले तो जयंतिया जनजाति कहाँ की है फ्रेंड्स, इसको भी आप याद रख सकते हैं, मेघालय की जनजाति है जयंतिया जनजाति। और इसके द्वारा एक त्योहार मनाया जाता है जिसका नाम है बेहदीन खलाम। बेहदीन खलाम जो त्योहार है वह जयंतिया, जयंतिया जनजाति द्वारा मनाया जाता है। और यह जनजाति कहाँ मिलती है फ्रेंड्स? मेघालय में यह मिलती है। तो यहाँ से हम दो क्वेश्चन को याद कर सकते हैं, जयंतिया जनजाति कहाँ मिलेगी? मेघालय में। और इसके द्वारा जो त्योहार मनाया जाता है उसका नाम है बेहद्दीन खलाम। बेहद्दीन खलाम त्योहार यहाँ पे मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक देश है? तो सबसे अधिक रेशम उत्पादन होता है फ्रेंड्स वह दुनिया भर में होता है चीन में। तो रेशम के उत्पादन में पहले स्थान पर है चीन। तो सबसे बड़े उत्पादक के रूप में कौन सा देश जाना जाता है फ्रेंड्स? चीन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में खबरों में रहे तेजस्विनी शंकर किस खेल से जुड़े हैं? तेजस्विनी शंकर किस खेल से जुड़े हैं? ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स से ये जुड़े हैं। ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स से कौन जुड़े हैं? तेजस्विनी शंकर। इनका संबंध किससे है? ट्रैक एंड फील्ड्स इवेंट से इसका संबंध है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा निम्नलिखित में से किसके द्वारा निर्धारित की गई थी? तो भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा फ्रेंड्स रेड क्लिफ रेखा के द्वारा निर्धारित की गई थी। कौन सी रेखा के द्वारा? रेड क्लिफ रेखा के द्वारा भारत और पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण किया गया था। नेक्स्ट, मैकमोहन रेखा की बात करें तो मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है। भारत और चीन के बीच में कौन सी रेखा है फ्रेंड्स? मैकमोहन रेखा। डूरंड रेखा ये भी है, इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंबुबाची का मेला किस राज्य में मनाया जाता है? अंबुबाची का मेला मनाया जाता है फ्रेंड्स असम में। असम में अंबुबाची का मेला मनाया जाता है, इसको आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दी गई जमीन में फातिमा बानो ने किस शहर में कुश्ती की शुरुआत की? मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भूमि दी गई थी, है ना, और उसमें फातिमा बानो ने किस शहर में कुश्ती की शुरुआत की गई थी? तो इनके द्वारा की गई थी फ्रेंड्स भोपाल में कुश्ती की शुरुआत की गई थी। किसके द्वारा? फातिमा बानो के द्वारा। ये आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा। नेक्स्ट, इंदौर संभाग में फुटपाथ पर रहने वाले लोगों और भिक्षावृत्तों में संलग्न व्यक्तियों के पुनरावास हेतु कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया था? तो इनके लिए दीनबंधु अभियान प्रारंभ किया गया था। किनके लिए? इंदौर संभाग के फुटपाथ पर रहने वाले लोगों और भिक्षावृत्तों के लिए, इनके पुनरावास के लिए दीनबंधु अभियान स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जागेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है? जागेश्वरी देवी का मेला फ्रेंड्स लगता है कहाँ पर? चंदेरी में जागेश्वरी देवी का मेला लगता है। इसको भी आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राजा ने अपनी राजधानी को उज्जैन से धार स्थानांतरित किया? यहाँ उन्होंने संस्कृत अध्ययन के लिए एक विश्वविद्यालय की स्थापना की। तो किसके द्वारा किया गया था फ्रेंड्स? भोजदेव, राजा भोजदेव के द्वारा, राजा भोज के द्वारा उज्जैन से धार स्थानांतरित की थी राजधानी, और वहां पर उन्होंने संस्कृत के अध्ययन के लिए एक विश्वविद्यालय की स्थापना भी की थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ तिरपन में अंग्रेजों ने नागपुर राज्य पर कब्जा कर लिया, जिस जिसमें अन्य क्षेत्रों के साथ साथ खालिस्तान मध्य प्रदेश भी शामिल था। तो अठारह सौ तिरपन में अंग्रेजों के द्वारा नागपुर राज्य पर कब्जा कर लिया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि अंग्रेजों द्वारा नागपुर पर कब्जा कर किया था, तो अठारह सौ तिरपन में किया था। और उसके साथ साथ में जो मध्य प्रदेश का दक्षिण पूर्व भाग है उस पर भी कब्जा कर लिया था। तो ऑप्शन नंबर बी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भीमबेटका खालिस्तान के लिए प्रसिद्ध है। तो भीमबेटका वहाँ की जो गुफाएं हैं, रॉक शेल्टर हैं, वहाँ की गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है, है ना। यहाँ पे पाषाणकालीन गुफाएं पाई जाती हैं भीमबेटका में। तो लाल रॉक सेंटर के लिए ये प्रसिद्ध है भीमबेटका की गुफाएं। और भीमबेटका को 2003 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में, यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था। कब किया गया था? 2003 में शामिल किया गया था। इसको भी आप याद रख सकते हैं। मंदिर के लिए फेमस है फ्रेंड्स खजुराहो।
खजुराहो जो स्थान है छतरपुर जिले में, यह मंदिरों के लिए फेमस है और इसको भी 1986 में 1986 में विश्व विरासत स्थल की सूची में, यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया था। ये फैक्ट भी फ्रेंड्स आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैलानी द्वीप निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? सैलानी द्वीप है फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के ओमकारेश्वर में सैलानी द्वीप स्थित है, इसको आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की संख्या खालिस्तान विभिन्न प्रजाति की पाई जाती हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की खालिस्तान विभिन्न प्रजातियां पाई जाती हैं। तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में गिद्धों की कुल सात प्रजातियां देखने को मिलती हैं और वहां पे पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में लिंगानुपात एक हजार से अधिक नहीं है? इनमें से तीन स्थान ऐसे हैं जिसमें से लिंगानुपात एक हजार से अधिक है और एक हजार से अधिक नहीं है, वह है सीहोर, इसमें एक हजार से कम है। एक हजार से अधिक बालाघाट में है जो सबसे अधिक है मध्य प्रदेश में, फिर मंडला और फिर डिंडोरी, इस तरीके से ये एक हजार से अधिक लिंगानुपात वाले जिले हैं। सीहोर का जो लिंगानुपात है वह एक हजार से कम है। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में शहरी आबादी का प्रतिशत सर्वाधिक है? सबसे अधिक जो शहरी आबादी मध्य प्रदेश के भोपाल में पाई जाती है 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में कितने औद्योगिक केंद्र विकास निगम हैं? तो मध्य प्रदेश में सात औद्योगिक विकास निगम हैं, औद्योगिक केंद्र विकास निगम है मध्य प्रदेश में कितने फ्रेंड्स? सात। तो इस तरीके से हमने 20 जीके के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगली जो वीडियो आएगी फ्रेंड्स उसमें हम साइंस के लगभग पंद्रह, साइंस के 15 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो तीन फरवरी की फर्स्ट शिफ्ट में आए हुए क्वेश्चन होंगे। इसी के आगे जो क्वेश्चन आए थे, तो आप अगर वो क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही वीडियो अपलोड होगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आपसे जल्द ही मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।